हरियाना विधांसवा चुनाव के लिए चुनाव आयोग ने तारीख की घोशना कर दी है राज्य में 21 अक्टूबर को वोट डाले जाएंगे वही नतीजे 24 अक्टूबर को आएंगे सुनील अरोणा ने आज चुनाव की तारीखों की घोशना की बता दे हरियाना में विधांसवा की पुल 90 सीटे हैं वोटर्स की संख्या की बात करें तो 1.82 करोड वोटर्स हैं हरियाना विधांसवा का कारेकाल 2 नवंबर को खतम हो रहा है सुनील अरोणा ने चुनाफ की तारीखों की घोशना करते हुए कहा हरियाना में नोटिफिकेशन की तारीख 27 सितनमबर है वही नामकन की आखरी तारीख 4 अक्टूबर है उन्होंने आगे कहा स्कूरूटिनी की तारीख 5 अक्टूबर तक है जबकि नामकन वापस लेने की तारीख 7 अक्टूबर तक है मुख्य चुनाफ आयोग ने कहा उमीदबारों के लिए चुनाफ प्रचार की आखरी तारीख 19 अक्टूबर है इसके बाद 21 को मद्दान और फिर 24 अक्टूबर को नतीजे आएंगे यहां यह बता दें कि चुनाफ आयोग द्वारा तारीखों का एलान किये जाने के बाद से ही अचान सहीता लागू हो गया है राज्ये में मुख्य तोर पर वीजेपी और कॉंग्रेस के बीच ही मुकाबला होने की संभावना है इसका एक कारण यह भी है कि पिछली विधान सभा चुनाव में दूसी सबसे बड़ी पार्टी आई एनल दीग में बिखराव हो गया है पार्टी सदस्य के बीच पारिवारिक कहल की वजह से इस बार एक जुट नहीं है ऐसे में मुक्खे मुकाबला कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच ही माना जा रहा है वहीं यूपी की 11 विधान सभा सीटो पर होने वाले उप्चुनाव के लिए भी अधिसूचना जादी कर दी गई है चुनाव आयोग ने एक प्रेस कॉंफरेंस में जानकारी देते हुए बताया कि 11 सीटो पर 21 अक्टूबर को मद्दान किया जाएगा 24 अक्टूबर को चुनाव के नतीजे घोशित कर दिये जाएंगे कर दिये लाएंगे यह होगा कर दोनादी कर दो जाएंगे